बिसमिल्यारम अरहीम, असलाम लेकूम, वेलकम टू माई चैनल, कैसे आप सब, उमीद करती हूँ कि आप सब खेरिये से होंगे, खुश होंगे, आज मैं बच्छों और बड़ों दोनों के फेवरिट चॉकलेट, कपकेक्स की रसे पे लेकर आई हूँ, जो के बहुत सॉफ्ट और स्पॉंज बनके तयार होते हैं, इसको हम बनाएंगे विदाउट अवन, यह इतने मज़े के बनके तयार होते हैं, कि आप इसको पार्टीज वगएरा में भी इंजॉई कर सकते हैं, फ्रेंड्स चैनल पे न्यूँ हैं, कार्ड़ी चैनल को सब्स्राइब करें, बेल का प्रेस करेंगे तो अने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचेगा, मैं आपको चेक करवाती हूँ कि कितने सॉफ्ट और जबर्दस से हमारे कपकेक्स बनके तयार होते हैं, सबसे पहले हम इसका बटर पेपर जो है वो रिमूव करेंगे, इस तर करते हैं और शुरू करते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को चॉकलेट कपकेक बनाने के लिए बाउल में लिए हैं दो अंडे अंडे आपके रूम टेंपरेचर पे होने चाहिए अब इसको बीट करेंगे मीडियम स्पीड पे 2-3 मिनट अंडे भीट हो चुके हैं अब मैं मैं इसमें एड करूंगी हाफ कप मेरे पास है पाउडर शुगर सिंपल चीनी को आपने ब्लेंडिंग जार में डालके इसका पाउडर बना देना थीक हो गया अब इसको बीट करेंगे फलफी और फोमी होने तक 3-4 मिनट अंडे और चीनी जो है वह अच्छे से हो चुकी है मैं इसमें एड करेंगी मेरे पास कुकिंग उइल और इसको बीट करेंगे 1-2 मिनट अब मैं इसमें एड करेंगी 2-3 ड्रॉप योहें वनिला ए असेंस के ठीक है और इसको बीट करेंगे 30 सेंस्टолет्स, और 1 cup मेरे पास है मैदा यह हम इसमें एड कर देंगे और हाफ टेबल स्पून इसमें जाएगा बेकिंग पाउडर 1.5 टेबल स्पून इसमें जाएगा चॉकलेट पाउडर कोको पाउडर ठीक है अब इन तमाम चीजों को हमने अच्छे से चान ले रहे हैं ठीक हो गया अब हम इसको हैंड विस्की हल्प से मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास बीटर नहीं आना तो आप केक का बैटर जो है वो हैंड विस्की हल्प से भी रेडी कर सकते हैं उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन रिजर्ट जो है वो बिलकुल परफेक्ट आता है बीटर जै उसमें मैंने यूज किया था गरम पानी ठीक है अवन में इसको मैंने 30-40 सेकंड्स अच्छे से गरम कर लिया था गरम दूध हम इसमें यूज करेंगे थोड़ा सा इसमें और एड करूंगी हाफ कप में से तकरीबन 1-2 टेबल स्पून दूध हमारा बच गया है इसको अब हम मिक्स कर लेंगे और स्मूध सा हमने बैटर रेडी कर लेना है ठीक हो गया ये देखिए ये मिक्स हो चुका है और एक ही सीक्वेंस में आपने इसको गुमाना है इस तरीके से और आपको कंसि इस तरीक है ये टेबल स्पून जो दूद बचा है इसमें एड कर सकते हैं अपकेक ट्रेली है मैने उसे मैंने सिंपली कंस के एक पेपर लगा दिया है कोई ऑईलिंग ने की अगर आपके पास पेपर नहीं है तो आप इसमें ऑईलिंग करके मैदा डस्ट करके भी बेक कर सक 1-4 cup मेरे पास या कोई भी आपकी घर पे प्रवाइब हो ना जो अंदर से डीप हो ठीक है वो आप ले सकते हैं और थोड़ा थोड़ा सा हम इसमें लेंगे 1-4 cup जितना बैटर जो है वह हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से ठीक है इसी तरीके से सारे मैं फिल आप कर स्प्रिंकल के साथ यह है कि बच्चे बहुत शौक से इसको खा लेते हैं थोड़ी थोड़ी सी हम इस पे इस तरीके से स्प्रिंकल कर देंगे जो के बहुत ही खुबसूरत लगता है प्यारा लगता है बेखे तरक की हैices स्प्रिंकल तिहले हैं और उन तक शोला मैं Ayn अब याप करां प। यि गया थे बिभलेेंट डिटी संपरे अब हम प्रिएट करने के तर us या वियुक्त कने की तर्फ फिंडिया थेके तरफ दो उनके साथ कर सकते हैं अब बैटर को जो है बिसमिल्लायरमान रहीम वह हम बहुत ही अहत्यात से इसमें कर देंगे ट्रास्फर अब हम इसको करेंगे कवर और लो फ्लेम पे 20-25 मिनट के लिए हम कपकेक्स को बेख होने देंगे 20 मिनट हो चुकें तकरीबं तो लीजिए माशालला बहुत ह हमारे जबरदस और मज़ेदार से हमारे कपकेक्स बनके तयार हो चुके हैं अब एक स्टिक के अलब से हम चेक करेंगे यह देखिए स्टिक हमारी बिलकुल क्लेयर है अगर आपकी स्टिक क्लेयर नहीं आती तो आप इसको मजीद 5 या 10 मिनट दे सकते हैं इसको मैं निकाल ल अपने जड़ोर करना है कमेंट में कांड ली फीड़बैक मुझे जरूर दीजेगा आपको मेरी रचीपिस कैसी लगती हैं दौा आ उम्हार रखिएगा अपना ख्याल रखिएगा खुश रहेगा आला हाफीस